गाइस, तो आज हम लोग बात करेंगे the laws of conservation of momemtum, मतलब momemtum का जो लॉज है उसके बारे में, उसका जो conservation लॉ है उसके बारे में। तो यहाँ पर क्या लिखा है, for a collision occurring between object one and object two in an isolated system the total momentum of the two object are equal. मतलब collision के पहले जो इन लोगों का टोटल momemtum होगा और collision के बाद इन लोगों का जो टोटल momemtum होगा वो कंजर्व्ड होगा। यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है, देखो दो बॉल है जो u1 और u2 velicity से मूव कर रहा है और उन दोनों का mass है m1 and m2। तो यहाँ पर collision के बाद दोनों का जो momemtum है वो कंजर्व्ड होगा। और भी एग्जाम्पल दिया हुआ है, यहाँ पर आ, कुछ मार्बल बॉल है जो थ्रेड से झूल रहा है, वो एक मार्बल को अगर हम लोग खींच के छोड़ देते हैं तो यहाँ पर इस मार्बल पे velicity गेन होगा, उसके बाद इसका momemtum आएगा और उसका momemtum दूसरे बॉल पे ट्रांसफ़र होगा, फिर दूसरे से तीसरे में, फिर तीसरे से चौथे में, फाइनली लास्ट वाला जो बॉल है वो मूव कर जाएगा। ठीक है, तो यही होता है हम लोगों का conservation of momemtum. और भी एग्जाम्पल है, जैसे कि हम लोग जब आ, बुलेट छोड़ते हैं तो या जैसे कि कोई हम लोग जब बोट चलाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, जो आ, वाटर को हम लोग पीछे की तरफ धक्का देते हैं, उसके हिसाब से बोट जो है वो सामने की तरफ चला जाता है। फिर है जो हम लोग गन से फायर करते हैं तब आ, जो गोलियां है वो सामने की तरफ जाते हैं और जो गन है वो पीछे की तरफ आ जाता है।
उसके बाद जब एक क्रिकेटर एक बॉल को क्रिकेट से आ, मारता है तब बॉल का जो momemtum है और बैट का जो momemtum है वो भी कंजर्व्ड होता है। ठीक है, उसके लिए बॉल जो है वो बहुत दूर चला जाता है क्योंकि वो दोनों का momemtum मिल के इसका जो velicity गेन होता है बॉल का। ठीक है, और फिर हम लोग अगर हॉकी स्टिक की बात करें तो यहाँ पर भी momemtum जो है वो कंजर्व्ड होता है।
तो आज हम लोगों ने क्या पढ़ा है, the laws of conservation of momemtum. तो ये वीडियो कैसा लगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और भी कुछ इम्पोर्टेंट और मज़ेदार टॉपिक लेके मैं फिर ऐसे शॉर्ट वीडियो अपलोड करता रहूँगा। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बोलिए कि वीडियो कैसा रहा। और ठीक है, आज के लिए काफ़ी है, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक भी कर दीजिए। Thank you.